सदन में राहुल गांधी के फ्लाइंग किस को लेकर हंगामा मचा हुआ है। इस वक्त हमारे साथ Congress की महिला विधायक Neetu Singh है। मैम, ये बताइए कि फ्लाइंग किस हुआ नहीं हुआ, किसको फ्लाइंग किस राहुल गांधी ने दिया ये भी किसी ने नहीं देखा, लेकिन हंगामा मचा हुआ है। बीजेपी के करीब 26 सांसद जो हैं उन्होंने शिकायत भी कर दी है स्पीकर से।
सदन है वहाँ पे फ्लाइंग किस का कोई मामला ही नहीं बनता है और हमारे नेता राहुल जी ऐसा कोई फ्लाइंग किस वहाँ किए ही नहीं है। ये तो मुद्दा को भटकाने के लिए ऐसा बयान दिया जा रहा है। और सदन में 26 से 30 महिलाएं सांसद हैं, अगर फ्लाइंग किस भी किए हैं अगर राहुल जी, तो स्मृति ईरानी जी कैसे समझ गई कि हम ही को फ्लाइंग किस दिए?
वो तो कह रही हैं कि हमको ही किया गया था।
सरकार उनकी है, स्पीकर उनका है, सीसी फुटेज जो है उसमें जांच करवा लेना चाहिए कि राहुल जी ऐसा कोई घटना किए हैं। अगर राहुल जी घटना ऐसा किए हैं तो उन पर कार्रवाई होना चाहिए। हम लोग Congress के नेता कार्रवाई से नहीं डरते हैं। आ, अगर अनर्गल बयान Smriti Irani जी दे रही हैं, हमारे नेता को कमज़ोर करने का कोशिश कर रही हैं, बदनाम करने का कोशिश कर रहे हैं, कर रही हैं, तो मैं भी प्रधानमंत्री से मांग करूंगी कि इनको भी मंत्रिमंडल से हटाना चाहिए।
आपको लगता है राहुल गांधी को लड़कियों की कमी है?
मैं तो यही बोली थी कि मेरे नेता राहुल जी हैं, अभी शादी नहीं किए हैं। इस भारत देश में लड़कियों और महिलाओं की कमी नहीं है। हमारे नेता को जब मन हो जाएगा कि हमको शादी करना है तो हजारों लड़की उनसे शादी करने के लिए तैयार हो जाएगी। अब उनके ऊपर डिपेंड करना है कि उस किस लड़की से शादी करना चाहते हैं। मैं तो ये बयान दी थी।
तो उनको ज़रूरत क्या है कि अपने उम्र से ज़्यादा के महिलाओं को फ्लाइंग किस करने की?
मैं तो यही बोल रही हूँ कि स्मृति ईरानी जी कैसे समझ गई कि राहुल जी हमको फ्लाइंग किस दे रहे हैं। उनका उम्र पचास साल है, आंटी के उम्र के हैं, तो उनको क्यों फ्लाइंग किस देंगे भाई? ये तो बात मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ये मेरे नेता को बदनाम करने के लिए किया जा रहा है। छब्बीस सांसद एनडीए की स्पीकर के पास कंप्लेन की कि हम लोग को बहुत दुख हुआ कि राहुल जी ऐसा फ्लाइंग किस किए हैं। और उसमें मैं कल टीवी पर देख रही थी, जब हेमा मालिनी से पूछा गया कि आप सदन में उपस्थित थी और जब राहुल जी फ्लाइंग किस कर रहे थे तो आप देखी थी, तो वो बोली कि नहीं, मैं नहीं देखी थी। तो प्रेस वाला उनसे पूछा कि आप देखी नहीं थी, लेकिन जो कंप्लेंट डाला गया है उसमें आपका भी दस्तखत है, तो समझ लीजिए कि मेरे नेता को बदनाम करने के लिए साजिश रचा जाता है। मुद्दा, मणिपुर का जो मुद्दा है उसको भटकाने के लिए।
लेकिन स्मृति ईरानी अब बात राहुल गांधी के संस्कार की कर रही है, उनके खानदान को लेकर कमेंट कर रही है।
उनका संस्कार कितना अच्छा है। हमारे नेता पर हमेशा खानदान पर कमेंट किया जाता है, लेकिन उनका कितना संस्कार बढ़िया है कि अपने सहेली वो सहेली जो स्मृति ईरानी जी के बुरा समय में उनको मदद की, उनको अपने घर में रखी और उसके पति को भड़का के शादी कर लेती हैं, तो ये संस्कार का क्या बात करेंगी? जो खुद को उनको संस्कार नहीं है, वो दूसरे को क्या संस्कार देंगी?
तो बार-बार स्मृति ईरानी ऐसा क्यों करती है राहुल गांधी के खिलाफ?
अपने को हाईलाइट होने के लिए और राहुल जी को बदनाम करने के लिए वो ऐसा करती हैं। चूँकि अमेठी से वो अभी फ़िलहाल सांसद हैं और 2024 का जो चुनाव होने वाला है, अमेठी की जनता मान चुकी है कि हम लोग से बहुत गलती हुआ कि हम लोग स्मृति ईरानी को यहाँ का सांसद बना दिए, कि मेरा असली नेता राहुल गांधी ही हैं और राहुल गांधी 24 में वहाँ से चुनाव लड़ेंगे और रिकॉर्ड वोट से जीतेंगे।
तो स्मृति ईरानी जानबूझकर सुर्खियों में रहने के लिए राहुल गांधी पर आरोप लगाती है। कैमरामैन सनी के साथ सौरभ कुमार, पटना, News24.